अध्याय एक प्रस्थापनाओं की संसूचना, प्रतिग्रहण और प्रतिसंहरण के विषय में। प्रस्थापनाओं की संसूचना, प्रतिग्रहण और प्रतिसंहरण। प्रस्थापनाओं की संसूचना, प्रस्थापनाओं का प्रतिग्रहण का प्रतिसंहरण क्रमश प्रस्थापना करने वाले, प्रतिग्रहण करने वाले या प्रतिसंहरण करने वाले पक्षकार के किसी ऐसे कार्य या लोप से हुआ समझा जाता है, जिसके द्वारा वह ऐसी प्रतिस्थापना, प्रतिग्रहण या प्रतिसंहरण को संसूचित करने का आशय रखता हो या उसे संसूचित करने का प्रयास रखता हो। चार। संसूचना कब संपूर्ण हो जाती है? प्रस्थापना की संसूचना तब संपूर्ण होती है जब प्रस्थापना उस व्यक्ति के ज्ञान में आ जाती है जिसे वह की गई है। प्रतिग्रहण की संसूचना प्रस्थापक के विरुद्ध तब संपूर्ण हो जाती है जब वह उसके प्रति इस प्रकार पारेषण के अनुक्रम में कर दी जाती है कि वह प्रतिग्रहीता की शक्ति के बाहर हो जाए। प्रतिग्रहीता के विरुद्ध तब संपूर्ण हो जाती है जब वह प्रस्थापक के ज्ञान में आती है। प्रतिसंहरण की सूचना उसे करने वाले व्यक्ति के विरुद्ध तब संपूर्ण हो जाती है जब वह व्यक्ति के प्रति जिससे प्रतिसंहरण किया गया हो, इस प्रकार पारेषण के अनुक्रम में कर दी जाती है कि वह उस व्यक्ति की शक्ति के बाहर हो जाए जो उसे करता है। उस व्यक्ति के विरुद्ध जिससे प्रतिसंहरण किया गया है तब संपूर्ण हो जाती है जब वह उसके ज्ञान में आती है। दृष्टांत क अपना गृह ख को बेचने की प्रस्थापना डाक से भेजे गए एक पत्र द्वारा करता है। ख प्रस्थापन को डाक से भेजे गए पत्र द्वारा प्रतिग्रहित करता है। क अपनी प्रस्थापना के ख द्वारा अपने प्रतिग्रहण का पत्र डाक में डाले जाने से पूर्व किसी भी समय या डाले जाने के क्षण प्रतिसंहृत कर सकेगा।
किंतु उसके पश्चात नहीं। ख अपने प्रतिग्रहण को उस संसूचित करने वाला पत्र क को पहुँचाने के पूर्व किसी भी समय या पहुँचाने के क्षण प्रतिसंहत कर सकेगा, किंतु उसके पश्चात नहीं। छः। प्रतिसंहरण कैसे किया जाता है? प्रस्थापना का प्रतिसंहरण हो जाता है। एक। प्रस्थापक द्वारा दूसरे पक्षकार के प्रतिसंहरण की सूचना के संसूचित किए जाने से। दो। ऐसी प्रस्थापना में उसके प्रतिग्रहण के लिए विहित समय के बीत जाने से या यदि कोई समय इस प्रकार विहित न हो तो प्रतिग्रहण की सूचना के बिना युक्तियुक्त समय बीत जाने से। तीन। प्रतिग्रहण की किसी पुरोभाव्य शर्त को पूरा करने में प्रतिग्रहीता की असफलता से अथवा। चार। प्रस्थापक की मृत्यु या उन्मत्तता से यदि उसकी मृत्यु या उन्मत्तता का तथ्य प्रतिग्रहीता के ज्ञान में प्रतिग्रहण से पूर्व आ जाए। प्रतिग्रहण आत्यंतिक होना ही चाहिए। प्रस्थापना को वचन में संपरिवर्तित करने के लिए प्रतिग्रहण। एक। आत्यंतिक और अविशेषित होना चाहिए। दो। किसी प्रायिक और युक्तियुक्त प्रकार से अभिव्यक्त होना ही चाहिए, जबकि प्रस्थापना विहित न करती हो कि उसे किस प्रकार प्रतिग्रहित किया जाना है। यदि प्रस्थापना विहित करती हो कि उसे किस प्रकार प्रतिग्रहित किया जाना है और प्रतिग्रहण उस प्रकार से न किया जाए तो प्रस्थापक उसे प्रतिग्रहण संसूचित किए जाने के पश्चात युक्तियुक्त समय के भीतर आग्रह कर सकेगा कि उसकी प्रस्थापना विहित प्रकार से ही प्रतिग्रहित की जाए, अन्यथा नहीं किंतु यदि वह ऐसा करने में असफल रहता है तो वह प्रतिग्रहण को प्रतिग्रहित करता है। आठ। शर्तों के पालन या प्रतिफल की प्राप्ति द्वारा प्रतिग्रहण। किसी प्रस्थापना की शर्तों का पालन या व्यतिकरी वचन के लिए जो प्रतिफल किसी प्रस्थापना के साथ पेश किया गया हो, उसका प्रतिग्रहण उस प्रस्थापना का प्रतिग्रहण है।
नौ। वचन अभिव्यक्त और विवक्षित। जहाँ तक कि किसी वचन की प्रस्थापना या उसका प्रतिग्रहण शब्दों में किया जाता है, वह वचन अभिव्यक्त कहलाता है। जहाँ तक कि ऐसी प्रस्थापना या प्रतिग्रहण शब्दों से अन्यथा किया जाता है, वह वचन विवक्षित कहलाता है।